दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल के धरने पर हाईकोर्ट ने नाराजगी जताई है। दिल्ली हाईकोर्ट ने ये पूछा है कि L-G House में धरना देने के लिए किससे इजाजत ली गई। कोर्ट का कहना है कि किसी के घर या ऑफिस में बिना इजाजत के धरने पर नहीं बैठा जा सकता है।
दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल और पार्टी के मंत्रियों के धरने पर बैठने को लेकर हाईकोर्ट ने कई तल्ख सवाल किए हैं। हाईकोर्ट ने पूछा है कि एलजी के हाउस में धरने से पहले एलजी से अनुमति क्यों नहीं ली गई। इस पर दिल्ली सरकार के वकील ने दलील दी कि ये किसी का व्यक्तिगत फैसला है। कोर्ट ने इस पर पूछा कि क्या ये संवैधानिक है। BJP नेता Vijender Gupta की इस याचिका पर सुनवाई करते हुए कोर्ट ने मामले की अगली सुनवाई के लिए 22 जून का समय दिया है।
खुद भी काम नहीं कर रहे हैं और दिल्ली के उपराज्यपाल को भी काम नहीं करने दे रहे हैं। ऐसी स्थिति में बिना किसी कारण के वहाँ पड़े हुए हैं।
उधर आईएएस एसोसिएशन ने मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल के उस फैसले का स्वागत किया है, जिसमें उन्होंने आईएएस अधिकारियों और उनके परिवार की सुरक्षा का भरोसा दिया है। एसोसिएशन का कहना है कि वो मुख्यमंत्री से औपचारिक तौर पर बात करने को तैयार हैं। आपको बता दें कि मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने आरोप लगाया है कि आईएएस अधिकारी हड़ताल पर हैं, जबकि अधिकारियों का कहना है कि वो हर रोज दफ्तर जाते हैं और काम करते हैं।
मैं समझता हूँ कि दिल्ली की पौने दो करोड़ जनता के हित में और जितने भी काम अब तक बाधित हुए हैं उन सबको देखते हुए एक अच्छी पहल, एक अच्छी शुरुआत, एक अच्छा कदम दिल्ली के मुख्यमंत्री के द्वारा उठाया गया है।
पिछले एक सप्ताह से मुख्यमंत्री समेत उनके कुछ मंत्री L-G House में अनशन और धरने पर बैठे हुए हैं। उप मुख्यमंत्री मनीष सिसोदिया की हालत खराब होने पर एलएनजीपी अस्पताल में भर्ती कराया गया है। अनशन के कारण रविवार को स्वास्थ्य मंत्री सत्येंद्र जैन की तबीयत बिगड़ गई थी और उन्हें अस्पताल में भर्ती कराना पड़ा। अनु दीवान, Rajya Sabha TV.